Hello everyone, आज हम Class 8 Science के Chapter No. 1 KROP Production and Management के Lesson Plan को डिसकस करेंगे जिसमें हमारा आज का टोपिक है Agriculture Agriculture को लेके जो Lesson Plan आप प्रेपेर कर सकते हो अपनी फार्मेल लिख सकते हो उसके हम बात करेंगे और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो General Objectives जो हमारे होते हैं वो आप अपनी जो वे फार्मेल उसमें सबसे पहले First और Second Page पर लिख लेते हैं तो वो तो सेम रहेंगे उनको हमें बार-बार हर एक Lesson Plan में लिखने की नीड नहीं होती फिर हम बात करते हैं Specific Objectives की या फिर आप Behavioral Objective यहाँ पर लिख सकते हो या आपकी चोईस है Specific Objective में हम बताएंगे कि जब भी हम Lesson Plan या जो भी Lesson हम पढ़ाएंगे Lesson Plan डिलिवर करेंगे उसके बाद Learner इतना अबल हो जाएगा जैसे कि वो जान जाएगा Agriculture कैसे Begin होता है Know about crops and their types He or she can understand the overview of agriculture practices used इससे क्या critical thinking develop होती है और वो apply कर पाएगा जो भी knowledge develop होती है उसकी उसको day to day life में तो यह सारे हमारे कुछ objective रहेंगे जिसमें यहाँ पर आप Maximum 5 objective लिखोगे Minimum 3 अगर 5 लिखेंगे तो वो अच्छा रहेगा फिर हम बात करते हैं हमारे teaching methods कौन कौन से रहेंगे तो इसमें आप जैसे कमी method है दो ही method यूज हुए है आप चाहे तो और भी method यूज कर सकते हो जैसे discussion demonstration और फिर आएगा teaching method जिसमें आप teaching aids क्या क्या aids आप यूज करे हो PPTs, videos, ये यूज कर रहे हो animation साब लिख सकते हो बात करें previous knowledge की कि बच्चे की क्या previous knowledge रहेगी तो उसमें हम लिख सकते हैं कि the learner know about food and their source learner इतना तो जानता होगा कि food के बारे में और उनके sources के बारे में फिर हम क्या करेंगे previous knowledge को check करेंगे उसकी testing करेंगे जिसमें आप यहाँ पे टेबल बनाओगे जिसमें एक तरफ होगा teacher's activity एक तरफ होगा student's activity ये student activity जो है इसको आप expected student activity भी लिख सकते हो क्योंकि हमें नहीं पता है क्या बच्चे बिल्कुल यही response करेंगे यही answer देंगे उनके answer different भी हो सकते है तो previous knowledge को check करने के लिए क्योंकि previous knowledge है food के बारे में और उसके sources के बारे में बच्चों को पता होगा यह मान के चलते हैं तो इसको कैसे check कर सकते हैं like हम उनसे questions पूछ सकते हैं what do we eat, where does it come from, where do we grow these plants, what are the process of growing plants and fields called यह सारी चीज़े और जब एक ऐसा question last में पूछेंगे जो topics से एकदम related होगा उसको ऐसे problematic question या एक डैस दे देंगे कि बच्चे इस concern नहीं कर पा रहे क्योंकि अभी तक यह चीज़े नहीं पड़ी है फिर यही से ही हम start कर देंगे अपने topic के introduction को introduction में statement आएगा topic का कि so today we will study about agriculture इस तरह बोल कि हम अपने topic को start करेंगे topic को start करते हैं तो हमारा main lesson plan की बोड़ी आती है presentation यह presentation ही main lesson plan होता है जिसको हम deliver कर रहे होते हैं classroom के अंदर तो इसके अंदर क्या के चीज़े आ सकते हैं जैसे सबसे पहर जो teaching point आएंगे teachers activity आएगी student के response आएंगे assessment यह सारी चीज़े तो teaching point में हमारे हो सकते है the history of agriculture क्योंकि हम यह चीज़े पहले पढ़ाएंगे उसके according आप teacher की activity लिखोगे कि teacher जो भी चीज़े दिखाता है animated video दिखा रहा है या जिस method से पढ़ा रहा है फिर student response आएगा student कैसे response कर रहे है वो observe कर रहे है pictures को और अपने view शेयर कर रहे है फिर assessment में या फिर आप यहाँ पे evaluation लिख सकते हो यहाँ पे कोई question आप उनसे पूछोगे इसी तरह आप definition पर आओगे agriculture की उन्हें definition बताओगे फिर second हमारा teaching point आजाता है crop and reads types यह देख लीजे आप आप इसको लेकर teacher किस तरह इसको पढ़ाएगा कि वो picture दिखाएगा वीडियो दिखाएगा जो भी फिर crop उसके type बताएगा खरीफ कौन सी crop होती है यह सारे चीज़े रभी कौन सी crop होती है यह सब फिर student discuss करेंगे अपने views को no down करेंगे definitions को examples को और फिर हम ऐसे ही evaluation या assessment में आपे side में questions उन्हें से पूछ सकते है आगे की बात करें तो हमारा third teaching point agricultural practices क्योंकि हम agriculture पढ़ रहे हैं तो यह तीन चीज़ में important है तो सबसे पहला हम इन्हें ही बच्चो को पढ़ाएंगे इनके according lesson plan बनाएंगे तो इसमें का है teacher questions पूछ सकता है student को बता सकता है activity करा सकता है कि यह agriculture practices होती है यह six seven agriculture practices के बारे में बताएगा student discuss करेंगे और note down करेंगे इन agriculture practices को तो यहाँ पर होता है फिर हमारा आ जाता है समडी जो भी हमने पढ़ा उसके एक basic general समडी यहाँ पर देखो तीन point में समडी लिखी हुगी है कि when plants of the same kind are grown at one place on a large scale is called crop फिर main जो crop season है उसमें season जो होते हैं इंडिया गेंदा उसमें कौन सी crops ह होती है तो खरीफ और रभी होती है फिर activity या टास्क जो भी किये जाते हैं एक क्रोप को कल्टिवेशन में उसको अग्रिकल्चर प्रक्टिस बोलते हैं यह सारी चीज़े बेसिक समडी में आ जाएंगी फिर रिकैप्चुलाइजेशन जितना हमने पढ़ा एक बार उसका र फिर लिखा है अमारा learning process इसको आप learning extension लिख सकते हो यह एक तरीके से homework होता है बच्चों के लिए इसको नए टर्म में learning extension बोला जाता है तो वह बेटर रहेगा आप यहां पर learning extension लिखो फिर आएगा हम इसमें question एक assignment कुछ भी चीज वहां पर लिख सकते हैं तो यहां पर जैस तो इस तरह आज को lesson plan complete होता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.